हेलो फ्रेंड्स मैं विश्वेंदर आप सबका ज्यान संगम क्लासिस पर स्वागत करता हूँ जैसा कि आपको पता है हम इंडियन पोलिटी का कम क्रेश कोर्स जो कम्पिटिटिव एक्जाम्स के लिए है हिंदी और इंविश लेंग्वेज में आपके लिए लेकर आ रहे हैं आज लीक्चर नमब़ ठार्ड है जो की हिंदी लेंग्वेज में होगा जिसमें हम सबसे पहले 1793 के रेगुलेटिंग एक्ट को पढ़ेंगे चलिए देखते हैं 1793 रेगुलेटिंग एक्ट हम पिछले लेक्चर में 1773 और 1784 के Act को पढ़ चुके हैं और उनके Main Points जो थे उनको पढ़ चुके हैं आज हम 1793 के Regulating Act को पढ़ेंगे सबसे Main Point क्या है कि Salary of East India Company Members और Officials अब इंडिया से ही Grow की जाएगी मतलब इंडिया के ही खजाने से ली जाएगी यह कब तक रहेगा यह 1999 तक रहेगा ठीक है जब 1999 का Act आएगा वहाँ पर हम उसे देखेंगे तो पहला Main Point क्या था Salary of East India Company Member और Officials इंडिया से ही ली जाएगी Second क्या है इसमें जो East India Company है उसको चाइना से OPM Trade के लिए Allowed कर दिया गया और तीसरा जो Point है इसमें East India Company का Charter जो है East India का Charter 20 years के लिए Extend Further Extend कर दिया गया Extend कर दिया गया तो किसी भी competitive exams हो चाहे SSC हो चाहे HSSC, HTET हो, UGC Net Paper First हो या और भी CTET हो या और भी कोई teaching exams हो ठीक है या फिर हम यूँ कहें state civil services के exams हो या UPSC के exams हो उनके foundation में ये बहुत useful है ये lectures और other teaching exams है उनके लिए ये सब कुछ है ये lectures तो 1793 के regulating act में तीन main बात रही पहली रही salary of East India Company के जितने भी members थे या officials थे उनको अब इंडिया से ही मिलेगी मतलब इंडिया को अब और तरीके से लूटा जाएगा दूसरा क्या है कि चाइना के साथ OPM trade को allowed कर दिया गया तीसरा उनका जो charter है उसको 20 साल के लिए extend कर दिया गया अगला important बहुत ही important जो next आया ये इतना important नहीं है इसके बाद एक important बहुत ही charter act आते है 1833 charter act ठीक है इसके backdrop में England में क्या चल रहा है ये रोप में क्या चल रहा है Napoleon बहुत strong हो रहे है जिससे England बहुत डरा हुआ है ठीक है तो इसका first important point जैसे कि ये crash course है Christian missionaries को allowed कर दिया Christian missionaries को preach करने के लिए या परचार करने के लिए allowed कर दिया गया अब ये जो Christian missionaries है आगे जाके 1857 के जो great revolt होता है first war of independence होता है उसका main reason बनती है उसके होने का वो history का separate topic है बस मैंने वैसे knowledge में के लिए आपको बता दिया है इसी दोरां debate भी चल रही होती है कि इंडिया में किस type का education और उस education का medium क्या हो content क्या हो इस पर सब पर debate चल रही है कि वरना कुलर medium हो या English medium हो तो इसी लिए यहाँ पर one lakh रूपी आप हसेंगे और हैरान रहेंगे इतने बड़े देश के लिए इतनी बड़ी population के लिए सिर्फ one lakh रूपीज का प्रावधान किया जाता है for education ओके अब क्या हुआ था यहां देखिए यह point charter 20 years के लिए extend कर दिया गया था यहां क्या है कि East India Company की monopoly को खतम कर दिया जाता है ठीक है बट जो main important point है यहां लिख देता हूँ except tea and china मतलब अब इंडिया में कोई भी company या कोई individual businessman या tradesman इंडिया के साथ व्यापार कर सकता है ठीक है पहले यह सब एकाधिकार monopoly सिर्फ इंडिया company की थी बट अब East India Company की जो monopoly रह गई है वो सिर्फ tea में चाय के व्यापार में और china के व्यापार में ही रह गई है ठीक है यह तीन important point है और सब point में आपको वैसे बता देता हूँ कि जो local government है local government में क्या आता है नगर निगम नगर पालिका ग्राम पंचाय जिला परिशर इनको tax collection की power दे दी जाती है ठीक है इसके बाद क्या किया जाता है जैसा यहां किया था कि charter 20 years के लिए extend किया जाता है उसके बाद East India Company charter extended for further 20 years इसका मतलब क्या हुआ कि East India Company का charter जो है 20 साल के लिए extend किया गया है तो इसका मतलब क्या हुआ 1813 में आया है तो that is up to 1833 ठीक है तो इस तरह 1813 के जो charter act के main provisions थे जो मैंने फटा फटा आपको 2-3 मिनट में बता दिये हैं और 1793 का regulating act भी आज हमने पढ़ा तो आज हमने mainly 2 act cover किये एक तो regulating act किया और first charter act अगर आपसे कोई पूछे कि कौन सा था तो first charter act 1813 था ये बहुत important है ठीक है ये बहुत important है Christian missionaries, one lakh rupees education के लिए ये बहुत important point है ये तीन उपर के सबसे main point है तो आप इन्हें बार-बार revise कीजिए और हो सके तो हमारी वीडियो को देखर खुद के notes prepare कीजिए जो आपको बहुत ही beneficial होंगे तो अगले lecture में हम 1813 के बाद 1833 के charter act से start करेंगे तब तक आप पिछे की वीडियो और इस वीडियो को बार-बार देखे, revise कीजिए और notes बनाईए और जो भी problem आ रही हो comment section में या मेरे whatsapp number पर मुझे directly message कीजिए please इस type के course के लिए हमारे channel को subscribe कीजिए, videos को share कीजिए और like कीजिए हमें सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवा, thank you